देखो, सबसे पहले ELIMINATION METHOD हम देखते हैं। ELIMINATION METHOD, तो आप जब ELIMINATION METHOD के लिए पेयर ऑफ इक्वेशन लोगे तो ये कंफर्म कर लेना कि इसमें a one by a two not equals to b one by b two है, ठीक है। तो मैं एक बार कोई भी एक रैंडम सम ले लेता हूँ, x plus y equals two और two x plus three y equals five, ठीक है। अब यहाँ देखो a one by a two कितना है, बस ये चेक करना आपको, मेन शीट में नहीं दिखाना, ये मैं जो चेक कर रहा हूँ। A one by a two कितना है, ए मतलब हो गया एक्स के कोएफिशिएंट, तो यहाँ वन है यहाँ टू है, वन बाई टू। उसके बाद b one by b two, one by three, हाँ, तो ये इक्वल नहीं है, क्लियर दिखाई दे रहा है, इक्वल तो नहीं है, मतलब हम इसको एल्जेब्रिकली सॉल्व कर सकते हैं।
One by three.
तो मैंने एल्जेब्रिकली सॉल्व करने के लिए मेथड लिया ELIMINATION METHOD। तो ELIMINATION METHOD को करने के लिए आपको कुछ बात का ध्यान रखना है। रूल नंबर वन, ठीक है, अब रूल यहाँ मैं साइड में लिख देता हूँ जो रूल्स हैं, ठीक है, रूल्स, रूल नंबर वन, आप, अ, किस वेरिएबल को एलिमिनेट करोगे वो वेरिएबल सेलेक्ट करो। Select the variable to be eliminated, ठीक है। पहले वेरिएबल सेलेक्ट करो, आप कौन से वेरिएबल को एलिमिनेट करोगे, आपका मर्जी है, वो टोटली आप पे डिपेंड करता है। आप एक्स एलिमिनेट करना चाहते हो ना वाई एलिमिनेट करना चाहते हो, वो आप डिसाइड करो, पहले आप वेरिएबल सेलेक्ट करो। सेकेंड रूल, जो कोएफिशिएंट है, जो जिस वेरिएबल को आप एलिमिनेट करना चाहते हो उसका कोएफिशिएंट सेम होना चाहिए, ठीक है। Coefficient of the selected variable must be same, must be same, इसका ध्यान रखना। सेम नहीं है तो हम सेम बना लेंगे कुछ ना कुछ करके, बट सेम होना पड़ेगा, जरूरी है। सेम नहीं है तो हम खुद बना लेंगे, और कैसे सेम बनाया जाता है वो मैं आपको दिखा देता हूं। तीसरा रूल है sign of selected, sign of, uh, selected variable must be different, ठीक है, इसका ध्यान रखना। Sign of the selected variable must be different, ये कुछ रूल है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद जब ये सारे रूल आ जाएँगे, देन फोर्थ नंबर रूल है add the pair of equation या फिर add the system of equations, ठीक है, add the system of equations ये है, ठीक है। अच्छा, तो उसके बाद, उसके बाद आता है, उससे आपको एक वेरिएबल का वैल्यू मिल जाएगा। जिस एलिमिनेट, जिस वेरिएबल को एलिमिनेट करना वो वैल्यू, सॉरी, वेरिएबल जो है एलिमिनेट हो जाएगा। अच्छा, उसके बाद, अच्छा यहाँ लिख देता हूँ टू एलिमिनेट द वेरिएबल। ये जो आप ऐड करोगे ना उससे वेरिएबल, जिस वेरिएबल को आपने सिलेक्ट करा था ना कि हम इसे एलिमिनेट करेंगे, वो एलिमिनेट हो जाएगा। Add the system of equation to eliminate the variable, the selected variable, ठीक है, सिलेक्टेड वेरिएबल। आप एक्स सिलेक्ट कर रहे हो तो एक्स यहाँ एलिमिनेट हो जाएगा। उसके बाद fourth number, uh, fifth number, find the value of, find the value of other variable, other variable, क्योंकि यहाँ दो वेरिएबल है, आपने एक वेरिएबल एलिमिनेट किया है तो एक और वेरिएबल बाकी है ना, तो उस वेरिएबल का वैल्यू आप निकालो, हम्म, उसके बाद उसे सब्सटीट्यूट करो दोनों में से किसी एक इक्वेशन में। सब्सटीट्यूट, थोड़ा लंबा लग रहा है आपको, ठीक है, थोड़ा लंबा लग रहा है लेकिन करते करते मतलब जो याद हो जाएगा। Substitute the value of the variable in any equation to get the value of, to get the, to get the value of selected variable. मतलब आपने जिसको एलिमिनेट किया था ना, हम्म, उसका वैल्यू मिल जाएगा वेरिएबल, ठीक है। ये सब रूल्स है, ठीक है, ये रूल है। रूल आपको थोड़ा लंबा लगा होगा, बहुत ही सिंपल है, स्टेप बाय स्टेप करेंगे, ठीक है। सबसे पहले मैं, मैंने ये पेयर ऑफ इक्वेशंस लिया है, इनको मैं नंबर डाल देता हूँ, इक्वेशन वन एंड इक्वेशन टू, ये मेरा इक्वेशन वन है और ये मेरा इक्वेशन टू है। तो सबसे पहला देखो रूल है select the variable to be eliminated. आप डिसाइड करोगे x एलिमिनेट करना है ना y एलिमिनेट करना। तो चलो हम डिसाइड करते हैं हम x एलिमिनेट करेंगे। तो रूल नंबर वन हमने डिसाइड किया वेरिएबल x हम एलिमिनेट करेंगे। रूल नंबर टू कहता है कि जो कोफिशिएंट है सिलेक्टेड वेरिएबल का वो सेम होना चाहिए। Coefficient of the selected variable must be same, लेकिन यहाँ सेम नहीं है। पहले वाले इक्वेशन में x का वन है, सेकंड वाले इक्वेशन में x का कोफिशिएंट टू है। तो हम एक काम करते हैं, सेम बनाते हैं। कैसे सेम बनाएंगे? X के जो भी कोफिशिएंट है वो है वन और टू। अब इन दोनों का एलसीएम फाइंड करो तो इनका एलसीएम होगा टू, ठीक है। ओके, अब दोनों इक्वेशन में x के कोफिशिएंट को टू बनाना है। तो first equation suppose equation number one. अब इक्वेशन नंबर वन में मैं कुछ ऐसा मल्टीप्लाई करूंगा कि इस x का कोफिशिएंट वन के जगह टू बन जाए। तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा, इस पूरे इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। इक्वेशन वन को मैंने टू से मल्टीप्लाई करना है। अब जैसे ही इस इक्वेशन में टू मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये वन एक्स बन जाएगा टू एक्स, वाई बन जाएगा टू वाई और राइट साइड में टू बन जाएगा फोर। मैंने पूरे के पूरे इक्वेशन में टू मल्टीप्लाई कर दिया। लेकिन फर्स्ट वाला, सेकंड वाला इक्वेशन में कोफिशिएंट ऑलरेडी टू है जो कि एलसीएम के बराबर है, इसलिए उसको टू ही रहने देना है, इसलिए आप उसमें सिर्फ वन मल्टीप्लाई करो, क्योंकि आप जानते हो वन मल्टीप्लाई करने से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता, वो सेम ही रहता है, इसलिए सेम बना के रखना है तो वन मल्टीप्लाई करो। ये रूल नंबर टू कंप्लीट हो गया, क्योंकि इसमें बोला गया था सिलेक्टेड वेरिएबल्स का कोफिशिएंट सेम होना, तो x का कोफिशिएंट हमने यहाँ सेम बना लिया। इस तरह से सेम बनाया जाता है। मैंने फिर से रिकॉल करा देता हूँ, जो भी उनके एग्जिस्टिंग कोफिशिएंट होते हैं उनका एलसीएम लेना है आपको। तो मैंने क्या किया, एलसीएम लिया वन और टू का, मुझे टू मिला और मैंने दोनों के कोफिशिएंट को टू बना दिया, बस यही करना है। अच्छा, थर्ड रूल, थर्ड रूल कहता है कि sign of the selected variable must be different, ठीक है, sign of the selected variable must be different, लेकिन यहाँ तो सेम है, तो हम एक काम करते हैं, हम इसको सेकंड वाले इक्वेशन को ना हम वन नहीं करते हैं, उसको माइनस वन से मल्टीप्लाई करते हैं, माइनस वन, उससे क्या हो जाएगा, ये माइनस, या फिर एक काम कर सकते हो, अब यहाँ पे रूल थोड़ा सा चेंज कर दो। हमने क्या बोला था, at the system of equation ना, मैं आपको रूल बता देता हूं। अगर सपोज साइन तो हमें डिफरेंट चाहिए ना, यहाँ पे क्या बोला थर्ड रूल में, थर्ड रूल में बोला sign of the selected variable must be different, लेकिन यहाँ डिफरेंट नहीं है, सेम है। तो अगर सेम है और आपको डिफरेंट चाहिए तो आप सब्ट्रैक्ट कर दो इनको, इनको ना इक्वेशन, एक नया इक्वेशन नंबर डाल दो, इसे इक्वेशन थ्री डाल दो और इसे आप इक्वेशन फोर डाल दो, ऐसे। तो अगर यहाँ साइन सेम है लेकिन रूल नंबर थ्री कहता है साइन डिफरेंट करना है, तो आप एक काम करो, इन दोनों इक्वेशन को आप सब्ट्रैक्ट कर दो, ऐड मत करो, सब्ट्रैक्ट कर दो। सब्ट्रैक्ट करने से हमें साइन बदलना पड़ेगा। मैं इसमें कर देता हूँ equation three subtracted by equation four we get. उससे क्या होगा, मुझे सेकंड वाले इक्वेशन का साइन बदलना पड़ेगा। इसे वर्टिकल मेथड ऑफ सब्ट्रैक्शन बोला जाता है। इस तरह तो साइन बदल गया। जैसे थर्ड रूल ने कहा कि साइन डिफरेंट होना चाहिए, तो देखो साइन डिफरेंट हो गया, ठीक है। अब आप इसे कैलकुलेट कर लो। टू एक्स और minus two x eliminated, two y और माइनस थ्री वाई कितने होंगे, माइनस वाई, फोर और माइनस फाइव माइनस वन, ठीक है। बस अब फोर्थ रूल क्या था, फोर्थ रूल था at the system of equation to eliminate the selected variable, variable select हो गए। फिफ्थ रूल कहता है कि find the value of the other variable, तो इसमें हमने एलिमिनेट किया एक्स को और दूसरा वेरिएबल वाई है। अब वाई का वैल्यू निकालते हैं। वाई का वैल्यू निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, दोनों साइड के माइनस कैंसिल, वाई का वैल्यू आ गया वन। तो ये देखो वाई का अदर वेरिएबल का वैल्यू निकल गया। फिफ्थ रूल हमारा था कि find the value of other variable. अच्छा, उसके बाद क्या करना था, फिफ्थ रूल के बाद सिक्स्थ रूल में था कि substitute the value of this variable. ये जो हमने अभी वैल्यू निकाला है वेरिएबल वाई, वेरिएबल वाई का हमने वैल्यू निकाला है, इसको सब्स्टिट्यूट करना इन एनी इक्वेशन, क्योंकि हमारे पास बहुत सारे इक्वेशन है। इक्वेशन वन है, इक्वेशन टू है, इक्वेशन थ्री है, इक्वेशन फोर है। हम किसी भी एक इक्वेशन में हम इसके वैल्यू को डाल देंगे, वाई के वैल्यू को डाल देंगे, तो उससे हमें अदर वेरिएबल का वैल्यू मिल जाएगा, ठीक है। ये लिखा है ना, substitute the value of the variable y in equation to get the value of selected variable. Selected variable कौन सा था, एक्स, ठीक है, हमें इसका वैल्यू मिल जाएगा। तो चलो,
सर एक्स का भी वैल्यू वन ही आ रहा है।
हाँ आ सकता है, क्योंकि पहला इक्वेशन क्या था, फर्स्ट इक्वेशन, मैं फर्स्ट इक्वेशन में डाल रहा हूँ x plus y equals to, तो मैं यहाँ मेंशन कर देता हूँ by putting the value of y equals 1 in equation, in equation 1 we get, क्या था equation, x plus y equals 2 था ना, तो x plus y, y नहीं लिखेंगे, y में वैल्यू डालेंगे इक्वल्स टू 2, ठीक है ना। कंफर्म कर लो एक बार, इक्वेशन 1 देखो x plus y equals 2, ये हमारा इक्वेशन था, तो y पे हमने y का वैल्यू डाल दिया 1 और उसके बाद आप इसे सॉल्व कर दो तो x का वैल्यू इससे आपको मिल जाएगा 1। तो ये पूरा मेथड है, ठीक है। तो ये थोड़ा टाइम लगा क्योंकि हमने रूल चेक किया, तो रूल आपको एक बार फिर से हम रिकॉल करा देते हैं। तो रूल नंबर 1 था फ़र्स्ट आप दो वेरिएबल में से एक वेरिएबल सेलेक्ट करो, आप किस वेरिएबल को एलिमिनेट करना चाहते हो, ठीक है। उसके बाद सेकंड रूल था, अगर वेरिएबल सेलेक्ट हो गया तो उसका कोएफिशिएंट सेम होना चाहिए। थर्ड रूल था, उनका साइन डिफरेंट होना चाहिए, सेलेक्टेड वेरिएबल का साइन डिफरेंट होना चाहिए। अगर सेम है तो आप सब्ट्रैक्ट करो, और अगर डिफरेंट साइन पहले से ही है तो आप उनको ऐड कर दो, ठीक है। अच्छा, उसके बाद उससे आपको दूसरा वेरिएबल का वैल्यू मिल जाएगा, उसको फिर चार में से यहाँ जितने भी इक्वेशन उनमें से किसी भी एक इक्वेशन में एज ए कंफर्टेबल आपको जो भी कंफर्टेबल लगे उसके हिसाब से इसकी वैल्यू को आप डाल दो किसी भी एक इक्वेशन में, उससे आपको सिलेक्टेड वेरिएबल का वैल्यू मिल जाएगा। उसके बाद आप कंक्लूड कर दो, therefore x is 1 and y is 1, ये आपका सोल्यूशन आ गया, ठीक है। अच्छा चलो मैं आपको एक दूसरा सम लेके एक बार आपको ELIMINATION METHOD और एक बार समझा देता हूँ, ठीक है। एक बार फिर रिजॉइन कर लो सेम आईडी के साथ, फिर हम लोग आगे इसको कंटिन्यू करेंगे। फटाफट से आप लोग रिजॉइन कर लो। हाँ।